आप सभी का हम स्वागत करते हैं अपने knowledgeable concept channel में आज का हमार topic है Microsoft Excel main data validation के उपर data validation में यह जो सब options available हैं उनके उपर हमारा knowledgeable concept channel में video available है और उसके साथ custom के उपर भी हमारा एक video available है हमारे knowledgeable concept channel में आज हम custom के अंदर एक दूसरी formula का भी उपयोग करना सीखेंगे जैसे हमने first video में cover किया था जैसे यहाँ पे number लिखे हुए हैं अगर हम यहाँ पे कोई number लिखते हैं तो ही वो accept करेगा कोई अगर आप नाम या कोई alphabet लिखेंगे तो आपको accept नहीं करता है similarly यहाँ पे भी यह जो options आप देख रहे हैं अगर यहाँ पे आपने number लिखेंगे तो आपको accept नहीं करेगा कोई अगर आपने नाम लिख दिया तो ही आपको support करेगा similarly जैसे यहाँ पे employee ID आप देख रहे हैं अगर आप कोई भी ID लिख दीजिए लेकिन अगर वो ID पहले से utilize की हुई है तो आपको accept नहीं करने वाला है वो duplicate options को stop कर रहा है तो यह सब options हमारे knowledgeable concept में data validation के अंदर custom के अंदर options available है वीडियो available है प्लीज आप वहाँ से check कर लीजे आज हमारा topic है custom data validation में यह जो numbers हम लिख रहे हैं जो contact number उपर लिखा है इसकी जगए आप suppose हम लिख देते हैं mobile number अब mobile number जो होता है वो normally 10 digits का होता है अब हमें यहाँ पे वो stop लगाना है जैसे कोई number लिखे तो वो 10 digits का ही होना चाहिए उससे कम भी नहीं उससे ज़्यादा भी नहीं तो इसके लिए आज हम cover करेंगे एक end formula का उप्योग करना सीखेंगे इस number के उपर cover करेंगे और length function के उपर cover करेंगे अब यह क्या होता है आईए देख लेते हैं यहाँ पे यहाँ पे तो हमारा पहले condition रखा हुआ है हम यहाँ पे new function on कर देते हैं suppose यहाँ पे हमने लिख दिया mobile number again ठीक है width increase कर लेते हैं और यहाँ से लेके यहाँ 12 number तब हम data validation लगाने की कोशिश करते हैं with help of these formulas end, is number और length data में data validation के अंदर आए यहाँ पे लिख देते हैं यह custom option ठीक है अब यहाँ पे formula लगानी है हमें first of all is equal की sign दिया पहले last video में हमने is number के उपर cover कर लिया था इस number में क्या किया था हम लोगों ने एक बाफिर से revision ले लेते हैं is number लिखा, bracket दिया और एक first starting point हमने बता दी इसे क्या हुआ इस range में जो हमने area select की है वहाँ पे सरिफ और सरिफ number ही accept होंगे text allow नहीं होगा लेकिन आज का हमार टापिक क्या है इसमें से 10 number ही accept होने चाहिए तो इसके लिए हम यहाँ starting में is equal के बाद में end की formula लगाते हैं end लिखा, bracket start किया end के लिए यह first option आगया हमारा अगर इस range में कोई number है तो ही उसे accept करे कॉमा लगाते हैं अब यहाँ पे लिखते हैं length जो यह area है हमारी length इसके लिए set करें किसके लिए यहाँ पे first option d2 ही select किया bracket over करके is equal की sign लगाया और number 10 लिख दिया और finally bracket close कर देते हैं जो हमने starting में use की हुई है end के लिए बस okay कर दिया, हो गया अब आब यहाँ पे कोई भी number लिख दीजे जेखिए, accept नहीं करने वाला है अभी वो आपको सुर्फ और सुर्फ 10 digits का ही number accept करेगा आप कोई alphabet कोई नाम लिख दीजे तो भी accept नहीं कर रहा है हम number लिख देते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay 9 digits, sorry 10 digits enter किया, accept हो गया और अगर यही same digit हम फिर से utilize कर रहे है लेकिन एक number और दे दिया हो गया, error दे रहा है क्यों error दे रहा है क्यों हमने 11 digits लिख दिये हैं और इसको कितने digits चाहिए जश्ट अभी 10 digits see उसको accept करना है हुआ, हमने क्या फामला का उप्योग कर दिया है यहाँ पर, first of all is equal की sign दी हम इसके सामने लगा देते हैं is equal की sign दी पहले लिखा हमने end end लिखा, bracket start किया end में पहला हमारा logical test क्या है is number के उपर is number, पहले तो यह check करेगा यह जो option है, वो number है या नहीं है bracket over किया, अब हम comma देते हैं यहाँ पर भी दूसरी logical test लगानी है क्या logical test है, हम यहाँ पर लिखते हैं उसकी length, किसकी length इसकी, that means d2 की length वो क्या होनी चाहिए, is equal होनी चाहिए 10 digits के, 10 numbers के बस bracket over कर दिया कौनसा bracket over किया, इस सिर्फ first वाले का enter कर दिया, देखिए आगया true और अगर आप यहाँ पर कोई digits change करते हैं, एक number और भी लगा दिया, error भी दे रहा है और यहाँ पर false भी दे रहा है जबरी नहीं, आप यहाँ पर जैसे हम F2 लगाते हैं, last पर हमने क्या लिखा है, is equal to 10 digits लिखा है 10 digits के equal हमें वो formula support करानी है ओके friends, thank you उमीद करते हैं, आज का ये वीडियो आपके लिए फायदे मन्द होगा वीडियो पसंद आने पर लाइक करिए, फ्रेंस के साथ शेयर करें और कमेंड करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon पर click करना ना भूलें जैसे new videos की पहली notification सबसे पहले आपको प्राप्त हो, धन्यवाद